याद करो, तुम्हें पहेलियाँ अच्छी लगती है है ना? अब एक पहेली को बुझो, ऐसी क्या चीज़ है जो अटूट में से बिना छेद किए हुए यात्रा कर सकती है? ऐसा क्या है जो यात्रा करती है और उछलती है किंतु दिखाई नहीं देती है? ऐसा क्या है जो हमारे चहु ओर है, सुनाई देती है परंतु दिखाई नहीं देती? वो है आवाज़, ध्वनि। हमने पढ़ा है कि ध्वनि ऊर्जा का ही एक रूप है। कंपन करने वाली समस्त वस्तुएँ हवा में शोर निर्माण करती हैं और हम ध्वनि सुनते हैं, परंतु ध्वनि को आगे बढ़ने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। वह स्थायु, द्रव और वायु के माध्यम से यात्रा कर सकती है। ध्वनि के कारण होने वाले कंपन तरंग के रूप में होते हैं। तरंग का वर्णन करने के लिए हमें उसके गुणधर्म जैसे कि समय, आवर्तन, दिशा, तरंग लंबाई और गति का अध्ययन करना होगा। ध्वनि बहुत ज़ोर की हो सकती है अथवा बहुत मधुर हो सकती है। हमने ध्वनि के स्वरमान तारत्व पर चर्चा की है और आवाज़ की ऊंचाई डेसिबल की इकाई में कैसे नापते हैं वो भी देखा है। अब हम ध्वनि से संबंधित अन्य क्षेत्रों का अध्ययन करेंगे। अब मैं ये लकड़ी की छड़ी लेकर लकड़ी के टुकड़े पर प्रहार करता हूँ। क्या हुआ? मेरे प्रहार करने पर आवाज़ आई। अब मैं स्टील की रॉड से प्रहार करता हूँ। क्या इस बार भी आवाज़ वैसी ही आएगी? नहीं, ये ध्वनि अलग है। एक सिरे की ओर ध्यान से देखो, वो प्रहार करने के बाद कंपित होने लगती है। कान के पास यदि मैं इसे रखूँ तो मुझे थोड़ी ध्वनि सुनाई देगी। कंपन माध्यम में अशांति पैदा करते हैं। ये शोर अथवा दोलन हमारे कानों तक पहुँचते हैं और हम इसे ध्वनि के रूप में सुनते हैं। क्या तुमने इसे पहले कभी देखा है? इन्हें स्वरित्र द्विभुज कहते हैं। हर स्वरित्र पर एक अंक लिखा हुआ है। उसका महत्व क्या है यह हम बाद में देखेंगे। इसकी दो भुजाएँ होती हैं और एक पाया होता है, जिसे तना भी कहते हैं। सामान्यतः वह लोहे से बनता है। यदि मैं इसकी भुजाओं से रबड़ के कठोर टुकड़े पर प्रहार करूँ तो क्या होगा? जैसे कि हमने पहले देखा, ये छड़ की तरह कंपित होंगे।
इसे स्वरित्र द्विभुज क्यों कहते हैं? जब स्वरित्र द्विभुज में कंपन होता है, वो ध्वनि का निर्माण करता है। हर स्वरित्र अद्वितीय ध्वनि निर्माण करता है। स्वरित्र पर लिखी हुई संख्या उससे निर्माण होने वाले आवर्तन को दर्शाती है। इसका उपयोग संगीत के उपकरणों को सुरमयी करने के लिए करते हैं। इन स्वरित्रों पर अलग-अलग अंक लिखे हुए हैं। ये दो सौ छप्पन हर्ट्ज है, ये 320 हर्ट्ज है, ये 426 हर्ट्ज है, ये 512 हर्ट्ज है, ये 341 हर्ट्ज है। क्या हम 20,000 हर्ट्ज के ऊपर स्वरित्र द्विभुज की ध्वनि सुन सकते हैं? मित्रों के साथ चर्चा करो और खोजो। अब मुझे ये स्वरित्र मेरे कान के पास सुनने के लिए लाना होगा। हम इसे और जोर से बजाने के लिए क्या कर सकते हैं? मुझे ऊंची ध्वनि के लिए जोर से प्रहार करना होगा। क्या ये आवर्तन बढ़ाएगा? आवर्तन नहीं बढ़ेगा, उसका आयाम बढ़ेगा। आवाज की ऊंचाई फिर भी उतनी नहीं बढ़ पाई। यह एक गत्ते का खाली डिब्बा है। मैं स्वरित्र डिब्बे में रखता हूं। अचानक वह सुनने योग्य हो गया। क्यों? स्वरित्र के अनुसार डिब्बे के अंदर की हवा भी कंपित होती है। इसके परिणाम से सारी हवा कंपित होती है और हमें अधिक अच्छी ध्वनि सुनने को मिलती है। डिब्बा ध्वनि विस्तारक के रूप में कार्य करता है। वो निर्मित ध्वनि को बढ़ाता है। अब हम द्विभुज के दोलन को ध्यान से देखेंगे। हमारे स्वरित्र के प्रहार से दोनों भुजाएं कंपित हो गई है। उसकी लचीली बनावट के कारण वह दोनों दिशाओं में झूलती है। वो आगे पीछे हिलती है और पास की हवा को भी हिलाती है। जब वो दाएं ओर हिलती है तो उसके आसपास की हवा थोड़ी दब जाती है। जब वो बाईं ओर हिलती है तब हवा फैलती है और पतली हो जाती है। यह गति निरंतर शुरू रहती है। इस प्रयोग के द्वारा परिणाम में हवा से उच्च दाब क्षेत्र और निम्न दाब क्षेत्र निर्माण होता है। दबाव का पैटर्न गाढ़ी हवा का क्षेत्र है और विरलन अर्थात पतली हवा का क्षेत्र तैयार होता है। इस हवा में शोर रहता है। क्या हवा का कण स्वरित्र द्विभुज से हमारे कानों तक पहुंचता है? नहीं, वह ऊर्जा है जो स्थलांतरित होती है। यदि भुजाएं अलग गति में कंपित होगी तो हवा के कण भी उसी गति में कंपित होंगे। इसीलिए हमें हर दिशा से ध्वनि सुनाई देती है।
हवा के कणों की गतिज ऊर्जा ध्वनि ऊर्जा में बदल जाती है। जैसे हमने तरंग के काल के बारे में बात करते समय पानी के कणों का आलेख बनाया था, ठीक वैसे ही हम हवा के कण का भी आलेख बना सकते हैं। यदि हम उसके विश्राम स्थान से उसका आंदोलन y अक्ष पर आलेखित करेंगे और x अक्ष पर समय ले तो हमें आलेख कुछ इस प्रकार का मिलेगा। हमारे पिछले आलेख से ये मिलता जुलता है। पानी और हवा में यात्रा करने वाली तरंग में एक अंतर है। क्या तुम सोच सकते हो कि वो क्या है? पानी के कण में उसका आंदोलन आगे बढ़ने की दिशा को लंबरूप था। हवा में वही तरंग की दिशा को समांतर होता है। जब माध्यम के कारण तरंग दिशा के लंबरूप में यात्रा करते हैं, तब उसे अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। और जब माध्यम के कण तरंग की दिशा के समांतर मार्ग में यात्रा करते हैं, तब उसे अनुर्दैर्ध्य तरंग कहते हैं। सारांश, ध्वनि हवा से कैसे यात्रा करती है, इस पर हमने चर्चा की है। वह हवा, द्रव और स्थायु माध्यम से यात्रा कर सकती है। वह शून्य स्थान से यात्रा नहीं कर सकती। हर स्वरित्र द्विभुज अद्वितीय ध्वनि निर्मित करता है। जब माध्यम के कण तरंग की दिशा के लंबरूप में यात्रा करते हैं, तब उसे अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। और जब माध्यम के कण तरंग की दिशा के समांतर मार्ग में यात्रा करते हैं, तब उसे अनुर्दैर्ध्य तरंग कहते हैं।